लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले इंग्लेंड के एक मशूर फोटोग्रापर माइकल स्कॉट ने सबसे पहले खास बेल की तस्वीरे ली एक दिन शौक किया और पर वो अपने कैमरा से तस्वीरे खीच रहे थे इसी दोरान एक खेत में उन्होंने ये बिल देखा देखने में ये बिल खर गोश जैसे छोटे प्राणी का लग रहा था लेकिन वो असल में कुछ और ही था जिसे वो खुद भी समझ नहीं पा रहे थे तभी उस गड़े की सच्चाई का पता करते हुए कुछ ऐसा नजराता है जिसे देख वो सुन पड़ गे नजदीक से देखने पर उन्हें उस बिल के अंदर काफी बड़ी जगह दिखाई जो किसी मतसद से बनाई हुई लग रही थी जिग्यासा के कारण जब माइकल ने इस बिल को खोदा तो उसके अंदर उन्हें पूरी गुफा मिली जिसके चैंबर अब तक सुरक्षित थे जब पुरातत्व विभाग ने इसकी सूचना मिलने पर जाच की तो उन्होंने बताया कि ये गुफा एक नाइट स्टेमपलर गुफा है नाइट स्टेमपलर एक क्रिश्चियन मिलिटरी ग्रूप का था सन 1129 से 1312 के बीच नाइट स्टेमपलर एक टिप था इस गुफा का इस्तिमाल भी सीक्रेट मीटिंग्स के लिए किया जाता था उस समय इन गुफाओं में ही सारे सीक्रेट काम किये जाते थे अन्य देशों को खबर ना हो इसलिए इस तरह की गुफाय बनाई जाती थी इस गुफा को करीब 700 से 800 साल पुराना बताया जा रहा है